दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम NewsManthan के साथ मैं Urmilesh. देश की राजनीति में एक नई परिघटना जरूर सामने दिखाई दे रही है, दर्ज हुई है, और वो ये कि पहले सत्ताधारी जो भारतीय जनता पार्टी है उसका जो गठबंधन एनडीए है वह पहले कुछ करता था, कोई कदम उठाता था, कोई फैसला करता था, तो पूरा जो विपक्ष है, कांग्रेस की अगुवाई वाला विपक्ष मैं कह रहा हूं, ये उस पर रिएक्ट करता था। गठबंधन जो विपक्ष का है, भले उसका इंडिया नाम तब तक नहीं पड़ा था, पहले वो रिएक्ट करता था, एक्ट नहीं करता था, इनिशिएटिव उसके हाथ में नहीं था। लेकिन इंडिया अलायंस बनने के बाद खास तौर पे अब यह देखा जा रहा है कि विपक्ष एक्ट कर रहा है, वो पहलकदमी कर रहा है, वो कोई फैसला ले रहा है और सरकार रिएक्ट कर रही है। सत्ताधारी गठबंधन उस पर मजबूर होकर कुछ न कुछ अपना करतब दिखा रहा है। तो ऐसा लगता है कि चुनाव आने से पहले चुनाव की तैयारी कर रही पॉलिटिकल जितनी पार्टियां अपने देश की हैं, उसमें एक नई परिघटना अब ये दर्ज हो गई है कि विपक्ष पहलकदमी ले रहा है और एनडीए सत्ताधारी दल को उसे फॉलो करना पड़ रहा है या उसके मुतल्लिक कोई और कार्रवाई करनी पड़ रही है, कोई और फैसला लेना पड़ रहा है। मैं इसलिए ये बात कर रहा हूं कि दोस्तों, मुंबई में इंडिया अलायंस की तीसरी बैठक तय की गई, उसकी खबरें आने लगी कि सारे नेता तैयारी कर रहे हैं, संगठन के स्तर पर कुछ नई पहलकदमी लेने जा रहा है इंडिया अलायंस। इस बार कमेटियां बन रही हैं या कन्वीनर बन रहे हैं या एजेंडा इसका तय हो रहा है, ये सब बातें आने लगी। इसी बीच में सरकार ने अचानक ऐलान कर दिया कि संसद का विशेष सत्र बुलाया जाएगा और उसकी तारीख भी मुकर्रर कर दी कि पांच दिनों का यह सत्र होगा। जी ट्वेंटी के अधिवेशन जो हो रहा है अपने देश में, जब विदेशी मेहमान चले जाएंगे उसके बाद 18 से होगा और 22 तक चलेगा। अब ये जो डिक्लेरेशन है वो राजनीतिक गलियारे में भारतीय जनता पार्टी और मौजूदा जो एनडीए सरकार है उसके साथ सिंपैथी या उसको बहुत उसकी प्रशंसा करने वाले जो टिप्पणीकार हैं दबी जुबान से वो भी कह रहे हैं कि जरूर ये कुछ न कुछ तो इसके पीछे कारण है। और वो कारण दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि कहीं ना कहीं एक बेचैनी है, एक घबराहट है एनडीए में।
क्योंकि यह आसान बात नहीं है कि विपक्ष की समूची ताकत अगर एक जगह इकट्ठा हो जाए और फिर भी उसको शिकस्त दे दे भारतीय जनता पार्टी, ये कोई आसान बात नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि विपक्ष भारतीय जनता पार्टी को हरा ही देगा। मैं ये भी नहीं कह रहा हूँ कि नरेंद्र मोदी की अगुवाई वाली भारतीय जनता पार्टी की सरकार जो है उसको अपदस्थ करना अगले चुनाव में कोई आसान काम है। बिल्कुल आसान काम मैं नहीं कह रहा हूँ, लेकिन मैं यह भी उसी शिद्दत के साथ कह रहा हूँ कि भारतीय जनता पार्टी और एनडीए के लिए भी अब ये आसान काम नहीं रह गया है कि इतनी फौलादी एकता जो विपक्ष की मुंबई में दिखाई पड़ी है, जिसकी शुरुआत पटना से हुई, जो बंगलुरु में और ज़्यादा मैच्योर हुई और मुंबई में जाकर तो वो फौलादी बनी है। तो ये जो एकता है विपक्ष की, इसके आगे निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी की मुश्किलें बढ़ी हैं। उसके जो धुरंधर नेता हैं नरेंद्र मोदी और अमित शाह जैसे दो बड़े दिग्गज, जिनको रणनीतिकार माना जाता है, चुनाव जीतने का उस्ताद माना जाता है, और वह भी कहीं ना कहीं परेशान है। और उसी परेशानी का नतीजा है, उसी राजनीतिक बेचैनी का नतीजा है कि संसद का जो सत्र अभी अभी पिछला सत्र खत्म हुआ था, फिर इसके बाद नवंबर महीने में संभावित था कि शीतकालीन सत्र होगा, कुछ ही महीने बाकी हैं उसके, उसके पहले पाँच दिन का विशेष सत्र की घोषणा करना, यह भी निश्चित रूप से एक ऐसी कार्रवाई है, एक ऐसा कदम है, एक ऐसा फैसला है जो कहीं ना कहीं विपक्ष की बढ़ती हुई ताकत का सत्ता की तरफ से मुकाबला करने का एक इसमें प्रयास दिखता है। दोस्तों, लेकिन सबसे दिलचस्प बात है, मेरी पहली आज खबर यही है कि घोषणा तो कर दी गई कि पार्लियामेंट का विशेष सत्र होगा, लेकिन विशेष सत्र क्यों होगा, उसका क्या विषय होगा, उसका क्या एजेंडा होगा, ये घोषणा आज तक नहीं की गई। अटकलें लगाई जा रही हैं। तो ऐसा लगता है कि ये 10-15 दिन जो हैं वो लगातार अटकलों के लिए छोड़ दिए गए हैं कि लोग अटकलें लगाते रहें। यह भी एक टैक्टिस हो सकती है, यह भी एक तरकीब हो सकती है कि कुछ नहीं तो अटकलें लोग लगाते रहें। लेकिन ऐसा कम देखा गया है पार्लियामेंट की हिस्ट्री में, खासकर स्वतंत्र भारत के संसदीय इतिहास में, कि कोई विशेष सत्र हुआ हो और उसकी घोषणा ना हुई हो कि वो क्यों हो रहा है।
ये एक बिल्कुल नई परिपाटी है और ये डेमोक्रेटिकली अगर देखा जाए, डेमोक्रेटिक स्पिरिट में अगर इसको देखा जाए तो ये वाजिब नहीं है। एजेंडे के साथ स्पेशल सेशन की घोषणा की जानी चाहिए, लेकिन एजेंडा नहीं और सेशन की घोषणा हो गई। यही नहीं, एक और दिलचस्प बात हुई, जिस दिन घोषणा हुई उस दिन शाम को टीवी पुरम के कुछ चैनलों में चलने लगा कि वन नेशन वन इलेक्शन के लिए यह स्पेशल सेशन बुलाए जाने की अटकलें हैं। अब फिर अटकलें हैं, तो उन अटकलों के बारे में कहा जाने लगा कि ऐसा लगता है कि बीजेपी का ये एक बहुत प्री एजेंडा रहा है, खासकर नरेंद्र मोदी जी और अमित शाह वाली बीजेपी की, बीजेपी का। तो हो सकता है कि पाँच दिनों के इस सत्र में वही काम हो जाए। अब अटकल लगाने वाले पार्लियामेंट तो कवर कम किए हैं, पार्लियामेंट्री प्रोसीजर की उनको जानकारी कम है। पाँच दिन के सत्र में क्या वो वन नेशन वन इलेक्शन का पूरा का पूरा कामकाज तैयार हो जाएगा? क्या इसके लिए असेंबलीज की कोई इंडोर्समेंट नहीं चाहिए? मैं समझता हूँ कि संविधान संशोधन में न केवल कई जगह टू थर्ड मेजॉरिटी की जरूरत होती है संसद के दोनों सदनों में, दोनों सदनों में, बल्कि कई ऐसे प्रावधान इलेक्शन से जुड़े मामलों में रेडिकल अगर चेंज करना है आपको, आपको बिल्कुल उसको बदल देना है, गुणात्मक रूप से उसमें चेंज लाना है, तो आपको कई मामलों में कई ऐसे प्रावधान हमारे संविधान में हैं जिनको बदलने के लिए स्टेट असेंबलीज का भी इंडोर्समेंट होना चाहिए। क्या यह संभव है? पाँच दिनों में सब कुछ हो जाएगा? तो दोस्तों, अटकलों का कोई सिर पैर नहीं होता है, लेकिन मैं ये बिल्कुल रूल आउट नहीं कर रहा हूँ कि वन नेशन वन इलेक्शन पर अगले पाँच दिनों का जो सत्र है 18 से 22 में, उसमें कुछ भी नहीं हो सकता है। हो सकता है कि शुरुआत की जाए, लेकिन उसको एग्जीक्यूट कर लिया जाएगा ये संभव नहीं है। ये बात मैं जो संवैधानिक जो प्रणाली अपने देश की है उसके और पार्लियामेंट्री जो प्रैक्टिस है उसकी रोशनी में ये बात मैं पूरे भरोसे के साथ कह सकता हूँ। लेकिन सीरियसली इसलिए अब लिया जाने लगा है उन अटकलों को कि वन इलेक्शन वन नेशन की प्रक्रिया के लिए, उसको आगे बढ़ाने के लिए ऑल ऑफ सडन सरकार ने जिस दिन सेशन का अनाउंसमेंट किया उसके अगले दिन एक कमेटी की घोषणा कर दी। और दिलचस्प बात यह है कि जिस तरह सेशन की घोषणा बगैर एजेंडे के हुई, उसी तरह कमेटी की घोषणा उसकी पूरी संरचना के बगैर हो गई। संरचना ये कि उसके मेंबरान कौन-कौन और होंगे इसका कोई अता पता नहीं।
शायद अब उसकी नोटिफिक नोटिस उसकी जारी हो रही हो। ये कार्यसूची उसकी क्या होगी, उसका दायरा क्या होगा, ये भी उसमें घोषित नहीं किया गया। ये सिर्फ बता दिया गया कि देश के पूर्व राष्ट्रपति माननीय रामनाथ कोविंद जी उसके अध्यक्ष होंगे। अब सवाल इस बात का है दोस्तों कि भारत के जो राष्ट्रपति होते हैं उनके उनके अवकाश ग्रहण करने के बाद, यानी उनकी सेवा जब समाप्त हो जाती है, कार्यकाल खत्म हो जाता है, तो पूर्व राष्ट्रपति एक गणमान्य पद है भारत में, बहुत ही एक गणमान्य हैसियत उसकी शख्सियत होती है। सभी दलों, सभी तरह के विचार के लोगों के बीच उसकी बहुत प्रतिष्ठा होती है। ऐसे में जिस विषय पर पॉलिटिकल पार्टीज के बीच में इतनी कंफ्लिक्टिंग ओपिनियन हो, विपक्ष के ज्यादातर दल इसके विरोध में हैं और उनका कहना है कि one nation one election Bharat जैसे जटिल समाज में, विविधता भरे समाज में, जहां इतने स्टेट्स हैं और उनके अलग-अलग रंग और ढंग हैं, उनकी अलग politics है, अलग पार्टियां हैं उन जगह राज करने वाली या विपक्ष में रहने वाली, ऐसे में आप एक इलेक्शन नहीं करा सकते और ये बहुत सारी मुश्किलें इसके साथ पैदा होंगी। तो ऐसे में अगर इस कमेटी पर कोई फैसला लेना है, इसमें कोई सुझाव देना है, उसमें एक पूर्व राष्ट्रपति को क्यों उसमें शामिल किया जा रहा है? एक सवाल बहुत सारे लोग उठा रहे हैं कि पूर्व राष्ट्रपति को इस पार्टी के पचड़े में क्यों डाला जा रहा है। तो एक बड़ा एक, एक विवाद इसको लेकर भी खड़ा हो गया है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की तरफ से इसका बचाव किया जा रहा है, सरकार की तरफ से इसको डिफेंड किया जा रहा है। बहरहाल दोस्तों, तो ये, ये जो मुद्दा है वन नेशन वन इलेक्शन के अलावा क्या और क्या हो सकता है पांच दिनों के इस सेशन में? बहुत सारे लोग कहते हैं कि महिला आरक्षण बिल पर इस बारे में कुछ फैसला किया जा सकता है। आपको याद होगा महिला आरक्षण बिल भारतीय जनता पार्टी बुरी तरह फंसी थी जब वो विपक्ष में थी, और यूपीए के शासन में बहुत सारी कोशिशें इसको लेकर की गई थी, लेकिन बीजेपी के अंदर जो ओबीसी और दलित समाज और ट्राइबल समाज के लोग थे, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे, वो इसके विरोध में थे। दोस्तों, मेरा यह ऑब्जर्वेशन है कि अगर पार्लियामेंट में इस मुद्दे पर व्यापक सहमति बनाकर बिल पास करना है तो कोटा विद इन कोटा, ये आपको प्रावधान तय करना पड़ेगा। कम से कम जो अतीत का जो सबक है उसको जरूर मद्देनजर रखना होगा मौजूदा सियासतदानों को, चाहे वो सरकार हो, सरकार में बैठे सियासतदान हो या विपक्ष में बैठे हों। लेकिन एक ये भी अटकल है कि राज्यसभा में जो बिल पेश कर दिया गया था अमित शाह जी द्वारा, गृह मंत्री जी द्वारा, कि इलेक्शन कमीशन में जो इलेक्शन कमिश्नर्स हैं उनकी नियुक्ति की प्रक्रिया क्या हो। आपको याद होगा मार्च महीने में जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने एक ऐलान किया था, एक फैसला दिया था कि भाई एक कमेटी ये काम करे कि इसमें माननीय प्रधानमंत्री हों, विपक्ष के नेता हों और देश के मुख्य न्यायाधीश हों, सुप्रीम कोर्ट के सीजेआई। इसको पलटने के लिए सरकार ने एक बाकायदे बिल पेश कर दिया राज्यसभा में। राज्यसभा में पेश करने का मकसद यह था सरकार का कि ये कभी खत्म नहीं होगा बिल। लोकसभा का तो कोलैप्स कर सकता है, लोकसभा का कार्यकाल जब पूरा हो जाए तो वो बिल खत्म हो जाता है, लेकिन राज्यसभा में बिल मरता नहीं है। तो इसलिए राज्यसभा में पेश किया पहले सरकार ने अंतिम दिन, पिछले सेशन के आखिरी दिन। और वो क्या है, उसमें है कि प्राइम मिनिस्टर रहेंगे कमेटी में और एक कैबिनेट मंत्री और रहेगा सरकार की तरफ से, यानी तीन सदस्यीय जो कमेटी होगी उसमें चीफ जस्टिस नहीं रहेंगे देश के। तो होगा क्या, जो सरकार चाहेगी वही होगा। तो आज की तारीख में जो भारत के संविधान का आर्टिकल 324 है उसके तहत सरकार प्रस्तावित करती है इलेक्शन कमीशन के कमिश्नर्स की नियुक्तियों के बारे में, और ये जो कमिश्नर्स हैं भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त कर दिए जाते हैं। तो एक यह भी अटकल है कि हो सकता है कि लोकसभा में ये बिल को पेश करके वहां पास कराया जाए और राज्यसभा में भी पास करा लिया जाए और अंततः ये कानून बन जाए। क्यों? इस क्यों का जवाब यह है कि इलेक्शन कमीशन में जो तीसरे सदस्य हैं अनूप चंद्र पांडे जी, ये 9 जून 2021 से काम कर रहे हैं और इनका जो रिटायरमेंट है वो 14 फरवरी 2024 को है। यानी इलेक्शन कमी इलेक्शन जो होने वाला है इस बार देश का, उसके पहले ये महाशय रिटायर हो जाएंगे। अगर ये रिटायर हो जाएंगे इसका मतलब कि इनके रिटायरमेंट से पहले नई नियुक्ति हो जानी चाहिए। सरकार इसी को ध्यान में रखते हुए कानून अपने फेवर में रखना चाहती है ताकि वो जिसको चाहे उसको कमिश्नर बना ले। कल्पना कीजिए कि एक ऐसे नाम पर डिस्कशन चल रहा है तीन सदस्यों की कमेटी में, जिसमें विपक्ष के नेता हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब हैं और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं, और ऐसा नाम तय उसमें हो जा रहा है, मेजॉरिटी ऐसे नाम के पक्ष में चली जा रही है जिसको सरकार पसंद नहीं करती, तो फिर क्या होगा? तो ऐसी स्थिति से बचने के लिए यहां प्रबंध किया जा रहा है इस बिल का। संभव है कि इस बिल को भी पास कराया जाए इस सेशन में। तो ये सब कुछ अटकलें हैं, कुछ अंदाज हैं, सही क्या होगा, वाकई क्या होने जा रहा है, ये इस देश के कुछ ही लोग जानते हैं। लेकिन इससे जुड़ी एक बहुत दिलचस्प खबर मैं आपके सामने जरूर रखूंगा अपनी अगली खबर में, और वो है इंडिया एलायंस की बैठक। दोस्तों, इंडिया अलायंस की बैठक के बारे में पहले तो मैं ये बता दूं कि क्यों मुंबई, मुंबई में जो बैठक हुई उसका क्या महत्व है। सबसे बड़ी बात यह है कि इस बैठक में राहुल गांधी जिस नपे तुले ढंग से उन्होंने अपनी बात कही, और जो मेरी जानकारी है वो सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस की बात मैं नहीं कर रहा हूं, बैठक के अंदर जो डेलिब्रेशन हो रहा था, जहां कोई कैमरा नहीं था, जहां कोई रिपोर्टर नहीं था, वहां भी राहुल गांधी ने नपे तुले ढंग से इस एलायंस के बारे में, इसकी स्ट्रेटजी के बारे में और बीजेपी एनडीए की जो स्थिति देश में आज है उसको कैसे ये मोर्चा, कैसे ये एलायंस गहरी शिकस्त देने में दक्ष और सक्षम हो चुका है, कॉम्पिटेंट है, इस बारे में जो उन्होंने कहा वो बहुत महत्वपूर्ण है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी उसकी एक झलक जरूर दिखाई पड़ी, जब राहुल गांधी ने कहा कि उनके पास जितना वोट है 2019 में जितना वोट उनको मिला उसके मुकाबले हमें बहुत ज्यादा वोट है। उन्होंने 60% वोट की बात की। उन्होंने कहा कि 60% जो भारत है वो हमारे साथ है, यानी इंडिया अलायंस के साथ है। दोस्तों, सच बात यह है कि 2019 में अगर देखिए आप, जब प्रचंड बहुमत मिला था मोदी जी की अगुवाई में एनडीए को और खास तौर पे भारतीय जनता पार्टी को, भारतीय जनता पार्टी को दोस्तों हम सब जानते हैं कि 303 सीटें मिली थी, तीन सौ तिरपन सीटें हो गई पूरे एनडीए की, और 303 सीटों में बीजेपी को 37.3 परसेंट, 37.3 परसेंट वोट मिला था और इतना प्रचंड बहुमत आ गया। तो इसका मतलब यह है कि 60% से अधिक जो वोट है वो बीजेपी के साथ नहीं है, और यही बात राहुल गांधी अपने शब्दों में कह रहे थे कि 2019 में विपक्ष बिखरा हुआ था, आज विपक्ष एक साथ है। और अगर विपक्ष 2024 की चुनावी जंग में एकजुट होकर इसी तरह दम लगाकर अगर उतरता है तो यकीनन भारतीय जनता पार्टी की सरकार को उखाड़ा जा सकता है, चुनाव में उसको बीजेपी को हराया जा सकता है। राहुल गांधी अपने शब्दों में यही बात कह रहे थे। नीतीश कुमार ने भी बहुत नपे तुले ढंग से अपनी बात कही, चाहे वो अंदर की बैठक हो, चाहे वो बाहर का, बाहर में, बाहर होने वाला प्रेस कॉन्फ्रेंस हो, दोनों जगहों पर लालू प्रसाद यादव अपनी एक खास अदा में उन्होंने भी अपनी बातें कही और गौरतलब बातें थी। स्टालिन साहब, एम के स्टालिन जो चीफ मिनिस्टर तमिलनाडु के हैं, उन्होंने सीताराम येचुरी सीपीआईएम के जनरल सेक्रेटरी, सबने अपने अपने ढंग से ये बातें कही। दो बड़े फैसले हुए। लोगों का मानना था कि इसमें शायद कन्वीनर या चेयरमैन कुछ चुने जाएंगे, लेकिन बहुत खूबसूरती के साथ एलायंस ने अपने अंतर्विरोधों में एक लय खोजने की कोशिश की है। अब मैं अंतर्विरोधों में लय खोजने की बात कर रहा हूं तो आप कहेंगे ये क्या, ये कविताई क्यों कर रहे हैं? नहीं, मैं सही कह रहा हूं, ये अंतर्विरोधों में लय की बात है, क्योंकि बहुत सारे नेता इसमें हैं जिनको लगता था कि कन्वीनर वो बनाए जाएं तो ज़्यादा अच्छा काम हो सकता है। कोई सोचता है कि नहीं कन्वीनर उनको बनना चाहिए, कोई कहता है कि इनको बनना चाहिए। इस आप हम आप हम इससे बचने के लिए जो टॉप लीडरशिप है अलायंस की, उसने सोचा कि क्यों न पूरा का पूरा एक कमेटी को ये जिम्मेदारी दे दी जाए, और उन्होंने एक कोऑर्डिनेशन कमेटी बना दी। कोऑर्डिनेशन कमेटी में चौदह लोग हैं, मैं नाम पढ़ देता हूं। कांग्रेस से केसी वेणुगोपाल, शरद पवार, एनसीपी से एम के स्टालिन साहब, डीएमके से तेजस्वी यादव, आरजेडी से और टीएमसी से अभिषेक बनर्जी, हेमंत सोरेन झारखंड मुक्ति मोर्चा से, संजय राउत उद्धव ठाकरे की शिवसेना से, राघव चड्ढा आम आदमी पार्टी से, डी राजा सीपीआई से, उमर अब्दुल्ला नेशनल कॉन्फ्रेंस से, पीडीपी से महबूबा मुफ्ती, राजीव प्रसाद, राजीव सिंह, राजीव ललन सिंह जेडीयू से, जावेद अली खान सपा से और सीपीआईएम का एक सदस्य इसमें शामिल होगा जिसका नाम पार्टी बाद में देगी। तो ये चौदह सदस्यीय एक कोऑर्डिनेशन कमेटी बन गई है जो अगली बैठकों का न केवल को संचालित करेगी, कन्वीन करेगी, बल्कि जो भी निर्णय लिए जाने हैं उस प्रक्रिया को इनिशिएट करेगी और नेताओं की बैठकों में फिर उस पर फैसला होगा। तो कुल मिलाकर अगर मैं कहूं तो एक कलेक्टिव लीडरशिप उभारने की कोशिश दिखाई देती है। तीसरी बात, एक वर्किंग, दूसरी बात जो दूसरा फैसला है, एक ग्यारह मेंबरान का वर्किंग ग्रुप बना है जो रिसर्च एटसेट्रा का काम करेगा, यानी शोध का काम करेगा और अन्य जो एकेडमिक काम होंगे, पॉलिटिकल जो और काम होंगे, उसमें ये काम करेगा। इसमें कई पार्टियों के लोगों को रखा गया है। बिल्कुल आखिर में दोस्तों, एक बात जो मीडिया में आमतौर पे आई है लेकिन अलग ढंग से आई है और जो पूरी तरह सच नहीं है, जो मेरी जानकारी है कि मुंबई की बैठक में सुश्री ममता बनर्जी, chief minister of Bengal, वो जो थोड़ी नाराजगी उनकी रही है वो सिर्फ इस बात पर नहीं रही है कि सीपीआईएम और कांग्रेस का जो वहां पर पश्चिम बंगाल में जो उनकी राजनीतिक मौजूदगी जो है और जो टीएमसी है, इनके जो आपसी रिश्तों में खटास है, उससे लेकर ममता बनर्जी चाहती हैं कि क्लियर कट ये बता दिया जाए कि किसको कितनी सीटें मिलनी हैं, यानी तय कर लिया जाए अभी से। वो मेजर शेयर जाहिर है टीएमसी को होगा क्योंकि उनकी बड़ी पार्टी है। उनके दिमाग में है कि कहीं लास्ट आवर्स में कांग्रेस और सीपीआईएम दबाव न डालें कि उनको ज, उनकी जरूरत विद इन द कोर्ट से ज्यादा सीटें मिल, वो मांग करने लगे तो फिर क्या होगा। तो बिल्कुल तय कर लिया जाए कि ऐसी किसी सीट पर सीपीएम और कांग्रेस के लोग चुनाव नहीं लड़ेंगे जिस सीट पर टीएमसी लड़ रही है या लड़ना चाहती है। तो एक ये मुद्दा बताया गया कि इस कारण वो नाराज थी कि वो चाहती हैं कि अभी से तय कर लिया जाए सारी सीटों का मामला। लेकिन जो मेरी जानकारी है कि इसके अलावा एक और मुद्दे पर वो भिड़ गई और वहां पर जो अंदर डिस्कशन चल रहा था उसमें महिला आरक्षण बिल के साथ इंडिया अलायंस के कुछ दलों ने कहा कि हमें जातिवार जनगणना के प्रश्न पर सरकार को घेर लेना चाहिए। जातिवार जनगणना का प्रश्न ऐसा प्रश्न है जिस पर मोदी सरकार संकट में आ जाएगी, परेशानी फील करेगी, क्योंकि दलित, आदिवासी और ओबीसी कम्युनिटीज में उसके परखचे उड़ जाएंगे और उसे काफी खामियाजा इसका भुगतना पड़ेगा। लेकिन ममता बनर्जी इस मुद्दे पर सहमत नहीं थीं। उनका कहना है कि जातिवार जनगणना की कोई जरूरत अभी महसूस मैं नहीं करती, या उनको उनका कहना था कि ये कोई मुद्दा नहीं है, इसको प्रमुखता इस अलायंस को नहीं देना चाहिए। तो यह भी एक नाराजगी का कारण था। ये कहीं चूंकि मुद्दा सामने अभी मुझे नहीं दिखा, इसलिए मैंने सोचा कि NewsManthan में आज इस कहानी को भी आपके सामने मैं पेश करूं। तो दोस्तों आज इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।